नमस्कार, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे नए वीडियो में। आज हम लोग मेरा प्रथम परिचय यह शीर्षक को लेकर आए हुए हैं। इसमें श्री गुरु जी के चरित्र के बारे में shree_guruji_jiwan_prasang इस पुस्तक में है और आशा करते हैं आपको अभी तक जितने भी सीरीज कराए हैं लगभग 130 के आसपास हो गई है, तो इस सीरीज में आपको अच्छा लग रहा होगा और यह सीरीज अच्छे से आनंद ले रहे होंगे। हमारे 100-150 व्यू ही हो रही है, लेकिन हम आशा करते हैं कि 100 लोग 150 लोग देख रहे होंगे, पूरी प्रॉपर देख रहे होंगे अच्छे से। अगर आपको कुछ दिक्कत हो रही है, कुछ समझ में नहीं आ रही है, कुछ चीज़ें मेरे से कुछ सुधार करना है या मेरे को कुछ अपग्रेड करना चाहिए, कुछ बोलने का तरीका या फिर क्लियरिटी नहीं हो रही होगी या फिर शब्दों की क्लियरिटी या व्यू की क्लियरिटी नहीं होगी, तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। हम प्रयास करेंगे, ट्राई करेंगे कि उसको और क्लियर करें। इसलिए मैं अभी स्क्रीन पर कर रहा हूँ क्योंकि अगर हो सकता है कि मेरी कुछ प्रोनाउंसिएशन गड़बड़ हो जाए या कुछ हम अगर आपको ठीक से समझ में ना आए या फिर कुछ चीज़ें होती है कि किसी को पढ़ना अच्छा लगता है, तो मेरी आवाज़ों को नेगलेक्ट करके यानी साउंड को पॉज करके आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। अगर आपको पढ़ने के लिए eBook चाहिए तो हमारे ek swayamsewak चैनल पर, टेलीग्राम चैनल पर मैसेज कर सकते हैं, इसमें आप डायरेक्ट eBook ले सकते हैं। उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम के चैनल का डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, आप डायरेक्टली मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा प्रथम परिचय प्रसंग संभवतः सन 40 और या 41 का था कि करपात, करपात्री जी महाराज एक विशाल यज्ञ कानपुर में करवा रहे थे। करपात्री जी महाराज थे जो यज्ञ करवा रहे थे कानपुर में। मैं इसी यज्ञ में भाग लेने जा रहा था। इलाहाबाद स्टेशन पर मैं ट्रेन से चढ़ने लगा। जिस प्रथम श्रेणी के डब्बे में मैं चढ़ रहा था उसी में श्री गुरु जी गोलवलकर, गोलवलकर जी भी बैठे हुए थे। वे भी कानपुर की ओर ही जा रहे थे। श्री गुरु जी के साथ के दो स्वयंसेवक प्रबल प्रहरी के रूप में डिब्बे के द्वार को रोककर खड़े हुए थे। जो ही मैं चढ़ने का उद्यम करने लगा, उन स्वयंसेवकों ने कहा, उन स्वयंसेवकों ने कहा, इसमें स्थान नहीं है, आगे जाइए। तो उन्होंने कहा कि यहाँ स्थान नहीं है, आप आगे जाइए। मैं प्रयाग का रहने वाला, प्रयाग मेरा घर, मेरे घर के स्टेशन पर ही कोई मुझे रोक दे, यह मुझे बड़ा बुरा लगा। और यह हम प्रयाग के ही हैं, यानी यूपी बिहार वाले तो होते ही हैं, हमारे घरों में तो आके बोलवा ऐसे बोल देते हैं, यानी अब तुम घर में ही आके बोलेंगे। मुझे रोकना यह उनका दुस्साहस ही था और वो उसे रोक दिया तो उनका दुस्साहस था, यानी भाई यूपी बिहार वाले होते ही वैसे हैं, पहले भी थे अभी भी है। मैं उन्हें ठेल कर बलपूर्वक भीतर घुस गया। वहां मैंने देखा कि पंचकेशी सफेद कुर्ता पहने सौम्य मूर्ति एक सज्जन बैठे हैं।
उन्होंने बड़े आदर से मुझे अपने पास बिठाया। मैंने यह समझ, समझा कि ये गुजरात के कोई महंत होंगे। मैंने पूछा, आप क्या करते हैं? वे बोले, यहीं बच्चों को व्यायाम सिखाते हैं। तो वो गुरु जी बोले, व्यायाम सिखाते हैं, शाखा में ही होती है। मैंने पूछा, कहाँ रहते हो? उन्होंने बताया, नागपुर में। यानी गुरुजी बोले हम नागपुर में रहते हैं। मुझे याद था कि डॉक्टर हेडगेवार ने व्यायाम सिखाने के लिए एक संघ की स्थापना की थी। उनको याद था, rashtriya swayamsevak sangh का नहीं, लेकिन संघ की स्थापना की थी, उनको यह याद था। मैं उनकी नागपुर शाखा में गया भी था और नागपुर की शाखा में गए थे वो, वो बोले थे। पहले के स्वयंसेवक मेरे पास आते भी थे और उन्होंने कहा कि मेरे यहाँ आते भी थे। मैंने पूछा, डॉक्टर साहब कहाँ हैं? उन्होंने कहा, उनका देहांत हो गया। डॉक्टर साहब के एक चाचा थे, मेरे पास नागपुर में आते थे। वे मुझसे बड़ा प्रेम मानते थे। मैंने पूछा, वे कहाँ हैं? वे बोले, उनका भी देहांत हो गया है, मैं उन्हीं का काम करता हूँ। तब उस, तब तक उत्तर प्रदेश में संघ कार्य का विशेष प्रसार नहीं था, पर नागपुर के आसपास से ही सीमित था। उन्होंने सत सत लगन के से संपूर्ण देश में संघ कार्य का प्रसार होन ऐसा अनुशासन अनुशासनबद्ध और सुसंगठित रीति से हुआ कि उसकी तुलना नहीं है। एक बार किसी पत्र या पत्रिका में मैंने उनकी प्रथम भेंट का विवरण छपवाया था। द्वार के बल प्रबल प्रहरी के रूप में खड़े दो स्वयंसेवक में से एक का नाम मैं भाऊराव देवरस दे दिया था। यही शायद वे भी थे, यानी उनका भाऊराव देवरस जी ऐसा बोल दिए थे। और भेंट विवर भेंट विवरण छपने के बाद श्री गुरु जी एक बार मेरे पास आए थे। उनके साथ श्री देवरस जी भी थे। उस समय श्री देवरस जी ने हंसते हुए कहा, मेरा नाम आपने ही दे दिया, मैं आप पर मुकदमा चलाऊंगा। और उन्होंने मजाक में कहा कि आप मेरा नाम दे दिया, आप पर केस करूंगा, मुकदमा चलाऊंगा। तब श्री गुरु जी ने हंसकर बोले, वे वकील हैं, मैं वकील हूँ, मुकदमा चल ही नहीं सकता है। आपने शायद शायद कहा था, निश्चित नाम नहीं लिया था, शायद कहा था इसलिए निश्चित नाम नहीं लिया, तो यानी वो perhaps it's may be happen the मुकद जो उनका नाम था वो देवराज जी थे, तो ऐसा वो बोल रहे हैं। सब हंस पड़े। वस्तुतः उनसे सर्वप्रथम परिचय भी विचित्र ढंग से ही हुआ था। और यह बोलते हैं गुरुजी के साथ में उनका परिचय भी विचित्र ढंग से ही हुआ था, ऐसा देख सकते हैं गुरुजी का चरित्र था। तो किसी को पहली बार मिलकर भी वो सबको एक साथ मिला लेना, ये उनकी कला थी। और संत प्रभुदत्त जी ब्रह्मचारी जी को यह उन्होंने यह काम किया। तो मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को और शेयर कीजिए।